शादी के पहले से ही विभा को कपड़े धोनी का बड़ा शौक था। कभी नल के नीचे तो कभी तलाब की पास। ना तो घर में राशन नहीं आता उससे कहीं ज्यादा डिटरजेंट पाउडर का खर्चा है। इसकी शादी करवा दो शादी। जाए अपने घर में ही करे काम। फिर चाहे घर के कपड़े धोने हो या पुरे गाओं की। हाँ ठीक बोल रही हो, देखता हूँ मैं कोई लड़का। वो दिन भी आ जाता है जब वीभा को देखने लड़के वाले आ जाते हैं। लड़की मुझे अच्छी लगी। होने वाली सास कहती है। बेटी, अगर कुछ पूछना है तो पूछलो। वैसे तो हमारी लड़की बहुत ही शर्मिली है, जो बोल दो वो मान लेती है, इसे क्या पूछना होगा। अरे, कैसी बात करी हो मा, मुझे इन लोगों की घर रहना है, सवाल तो कई है। हाँ हाँ बेटा, पूछलो न, क्या पूछना है। आप लोगों की घर कपड़ी कौन धोता है। सास का मूँ बन जाता है। तेखो, अगर तुम ये कहना चाती हो, कि तुम्हें कपड़े धोने नहीं आते तो सुन लो, कपड़े मैं ही धोती हूँ, लेकिन तुम्हारे आज आने के बाद मैं रुमाल तक नहीं धोँगी। अरचो परायना भागेवान, बहु बेचारी घर आई नहीं, उसे डराना शुरू कर दिया। वो क्या है ना बिट्या, अभी तक तो ये कल्लू की मा ही धोती थी, लेकिन अब तुम्हारे पापा तो दहज में वाशिंग मेशिन देंगे ही। तब ही वीबा की मा बोल पड़ती है। जाग निकाल कर दिखाओ तो मान जाओ, हाँ। अच्छा, अच्छा, माफ करना बेटा, मैंने गलत समझा, हमें तो रिष्टा बहुत पसंद है। और ऐसे जुड़ जाता है रिष्टा, कपड़े धोने का शौक रखने वाली वीबा का। उसकी शादी हो जाती है कोईला फैक्टरे में काम करने वाले कल्लू के साथ। शादी के बाद अचानक विबा चिल लाती हुई सास के पास आती है। शाक शाक बोल कर कपड़े धोने वाले मेरे जुनोन को कम ना के सास मा, कपड़ा धोना मेरा गरूर है। पिर सारा दिन धोना ना किसने मना किया। अरे कैसे बात कर रही है। दो सो लिटर की टंकी में कितने कपड़े धोलूगी मैं। सुबह ही उठ जाओंगी मैं। अब क्या था। विबा सुबह चार से लेकर रात के बारा बजे तक कपड़े ही धोती रहती। एक रूज सास पड़ो से निकल कर कहीं जारी होती है कि साथ वाली कहती है। हाँ कल्लू की मा, सरह ये बताओ कि दो साड़ी है, दो बिलाउज और एक पैटिकोट और एक नाडे वाला लंबा कच्छा। हाँ तो? अरे तो क्या, कितना लोगी धुलाई ये बताओ? धोबन दिख रहे हैं हम क्या? हमारे पती सरकारी नौकरी से अभी अभी रिटायर हुए हैं और बेटा सुपरवाइजर है कोईला फैक्टरी में, धोबन समिझ रखा है हमें। हाई रे कल्लू की अमा माफ कर दो, पुत महले में यही सब बत्या रहे थे, कि तुमने बहु को कपड़ा धुलवाने के काम में लगा दिया है। सास को पडोसन की बात सुनकर गुसा आजाता है, वो घर पहुंचती है जहां घर के बाहर ही इतने सारे कपड़े सुख रहे होते हैं, जितने की किसी धोबन के घर पर। अरे ओ कल्लू की दुलन, बहा निकल। माजी यहीं, यहीं आजाओ बातरूम में चादर धो रहे हैं हम। अरे अभी हम धोते हैं तुमको बहा निकलो। यह आस पडोस वाले बोल रहे हैं कि हम बहु से कपड़े धुलवा धुलवा कर उसे कपड़ा धोने वाली बना दिये हैं। अरे छोड़ो ना माजी, किन लोगों की बातों में आती हो। आस पास के लोगों का तो काम ही होता है कि वो किसी तरह सास बहु को लड़ा दे। बहु सारे घर के कपड़े धोती है, यह क्या कम है, बोलिए। सास को भी लग जाता है कि वो बहु का ये संकीपन नहीं छुड़वा सकती, इससे अच्छा है कि खोदी चूप हो जाए। एक रोज सास और बहु मंदिर जाते हैं, जहां सास की साड़ी वहां खड़ी भीख मांगने वाली से मिलती है। माजी क्या बात है, आपकी साड़ी उस भिखारन से कितनी मिल रही है ना। हाँ हाँ देखो तो, दोनों की साड़ी मिल रही है। क्या बात है कल्लो की अमा, तुम खुद को तो अफसर की बीवी बताती हो, और ऐसे सिंपल सी प्लेन साड़ी पहन कर घूमती हो। सिंपल और प्लेन नहीं है ये साड़ी। तो क्या सोने के धागे से फूल बने है। कुछी भी सासु मा, कुछी भी। हाँ बने थे इस साड़ी में सोने के धागे से फूल। मेरे पती लेकर आये थे मदरा से, स्पेशली मेरे लिए तसजार की। सास उस वक्त कुछ नहीं कहती, लेकिन बहु के साथ घर आती है और अलमारी से अलबम निकाल कर लाती है। ये साड़ी देख रही है, ये वही साड़ी है जिसे मैंने अभी पहना था। इस साड़ी में ये जो चमकदार फूल दिख रहे हैं न, ये सोने के धागों से काड़े गए हैं। लेकिन तू, लोकल वाशिंग मशीन, ब्रश से घिस घिस कर सारे फूलों को निकाल कर साड़ी प्लेन कर दी। मुझे माफ कर दीजी सासुमा। और तो और जब मैंने तुझे तेरी गलती के लिए कुछ नहीं कहा, लेकिन तू ने तो सब के सामने मेरा मजाख ही बना दिया। बहु को समझ में आ जाता है कि अब से उसका कपड़ी धोना बंद। झाल झाल